Start a new chapter in biology. ये चैप्टर प्लांट फिजियोलॉजी यूनिट के अंदर आता है और इस चैप्टर का नाम है Respiration in Plants. बात करें Respiration in Plants की तो ये बहुत अच्छा, इंटरेस्टिंग और considered to be difficult chapter है। इससे लगभग दो से तीन क्वेश्चंस देखने को मिलते हैं। अगर इसकी एक बार कंसेप्चुअल डेवलपमेंट हो जाए तो बहुत ईजी रहता है इसको समझना। स्टार्ट कहते करते हैं, एनसीईआरटी क्या कहती है कि all of us breathe to live. हम लोग जो है सांस लेते हैं ज़िंदा रहने के लिए। लेकिन भाई ये सांस लेना इतना ज़रूरी क्यों है ज़िंदगी के लिए, लाइफ के लिए इतना ब्रीदिंग एसेंशियल क्यों हो जाता है? क्या होता है जब हम सांस लेते हैं? Also do all living organisms including plants and microbe breathe. क्या भाई सारे के सारे ऑर्गेनिज्म जो जिंदा चीज़ है, क्या हर वो जिंदा चीज़ सांस लेती है? चाहे वो प्लांट हो, चाहे एनिमल हो, चाहे माइक्रोब हो, सब के सब सांस लेते हैं क्या? अगर हाँ तो कैसे? अब बात आती है क्या कि एनसीईआरटी कहती है सारे के सारे लिविंग ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं ना, उनको जो है एनर्जी चाहिए होती है। एनर्जी चाहिए होती है कि किस, किस काम के लिए भाई? अलग-अलग काम के लिए। किसी को डेली लाइफ की एक्टिविटीज़ करनी है, चाहे वो उसकी फिजियोलॉजिकल, अ, काम हो जैसे अब्जॉर्प्शन, डाइजेशन वगैरह हो गया, या ट्रांसपोर्ट करना है, या कोई मूवमेंट करनी है, रिप्रोडक्शन करना है, या फिर सांस ही लेनी है, तो उसके लिए भी हमें एनर्जी ही चाहिए। अब बात आती है क्या कि ये जो यहाँ से हमें समझ में आया क्या चाहिए, हमें एनर्जी चाहिए। अब ये एनर्जी जिसकी बात एनसीईआरटी कह रही है, ये एनर्जी मिलेगी कैसे? तो भाई ये वही चीज़ आई, where does all this energy come from, ये एनर्जी आएगी कहाँ से? हमें ये बात पता है हमारी बचपन की क्लासेस से कि हम लोग जो हैं फूड कंज्यूम करते हैं, हम लोग खाना खाते हैं ताकि हमें एनर्जी मिल सके। We know we eat food for energy. अब वही बात कि भाई हमें एनर्जी चाहिए, और एनर्जी चाहिए तो कहाँ से मिलेगी, फ्रॉम वेयर? तो इसका आंसर हुआ कि भाई ये हमें एनर्जी जो है फूड से मिलेगी। अब बात आई कि भाई समझ में आ गया कि भाई फूड के अंदर जो एनर्जी प्रेजेंट है उसके लिए हम लोग उसको खा रहे हैं, लेकिन उस एनर्जी, वो एनर्जी जो फूड के अंदर प्रेजेंट है वो हमको कैसे मिलेगी, और हमको कैसे मिलेगी तो फिर हम लोग उसको यूटिलाइज कैसे करेंगे। ये चीज़ ही सारी की सारी इस टॉपिक का डिस्कशन का मुद्दा है अभी यहाँ पे। अब फिर एनसीईआरटी कह रही है do all foods give the same amount of energy. तो भाई ये तो नहीं, कार्बोहाइड्रेट अलग देते हैं, प्रोटीन हो गया, कोई चीज़ फैट है, कोई चीज़ ऑर्गेनिक एसिड है, सबका जो एनर्जी का अमाउंट है वो अलग-अलग होता है। अब फिर बात करती है एनसीईआरटी की, डू प्लांट्स ऑल्सो ईट। अब भाई प्लांट्स ईट करते हैं क्या? क्या प्लांट्स खाना खाते हैं? अगर खाते हैं तो क्या वो खुद बना लेते हैं या किसी दूसरे से चाहिए उनको? फिर बात आती है क्या कि where do plants get their energy from, microbes जो हैं उनको कहाँ से मिल रही है एनर्जी, क्या वो भी खाना खाते हैं? इस तरीके के सवालों का जवाब, अ, आपको इस चैप्टर के अंदर मिलेगा।
अब एनसीईआरटी आगे कह रही है क्या कि आप ये सोचोगे, आप इस बारे में वंडर करोगे इन सेवरल क्वेश्चंस को जो ऊपर उठाए गए कि ये सब जो हैं बहुत डिसकनेक्टेड हैं कि भाई ये जुड़े कैसे हैं respiration से। लेकिन हम आपको ये बताते हैं कि जो प्रोसेस ऑफ ब्रीदिंग है, यानी हम लोग जो सांस ले रहे हैं वो बहुत ज़्यादा जुड़ा हुआ है। It is very much connected to the process of release of energy from the food. ये जो रिलीज़ होना है एनर्जी का, एनर्जी का रिलीज़ होना कहाँ से, फूड से, इसका, अ, इसका रास्ता क्या है? इसका रास्ता है हमारा ब्रीथिंग के थ्रू होते हुए। हम लोग जब सांस लेंगे तो सांस लेने के अंदर respiration नाम का जो प्रोसेस होगा, उस प्रोसेस की वजह से हमारे फूड के अंदर जो एनर्जी स्टोर्ड है उसको रिलीज़ किया जाएगा और उस रिलीज्ड एनर्जी को हम लोग उस फॉर्मेट में कन्वर्ट कर लेंगे जिस फॉर्मेट में हम उसको इस्तेमाल कर पाएँ। यानी हमारा क्या है वो फॉर्मेट, एटीपी, जिसको हम लोग energy currency of the cell भी कहते हैं। अब एनसीईआरटी कहती है let us try and understand how this happens. हम लोग इसको अंडरस्टैंड करने की कोशिश करते हैं कि ये होता कैसे है। एनसीईआरटी कह रही है क्या कि all the energy required for life processes is obtained by oxidation of some macromolecules that we call as food. अब एनसीईआरटी क्या कह रही है कि जितनी भी आपने एनर्जी बनाए, आपको एनर्जी चाहिए कोई भी ज़िंदगी का काम करने के लिए, लाइफ के प्रोसेसेस, चाहे वो डाइजेशन, ट्रांसपोर्ट, मूवमेंट, कुछ भी है, रिप्रोडक्शन है, ब्रीदिंग है, कोई भी आपने टास्क करना है, उसके लिए जो एनर्जी चाहिए, ऑल the energy required, कोई भी फॉर्मेट में आपको एनर्जी चाहिए, वो मिलेगी कैसे? ऑक्सीडेशन करनी पड़ेगी आपको। ऑक्सीडेशन करनी पड़ेगी किस चीज़ की? किसी मैक्रो मॉलिक्यूल की। और वो जो मैक्रो मॉलिक्यूल है वो है हमारा फूड। तो फूड क्या है? हमारा मैक्रो मॉलिक्यूल है। और इसके अंदर से एनर्जी की जो प्रोडक्शन हम लोग करेंगे, रिलीज जो करवाएँगे इसके अंदर से, वो किस प्रोसेस के थ्रू करवाएँगे? ऑक्सीडेशन के थ्रू। आप इसीलिए देखोगे हम लोग सांस ले रहे हैं तो सांस के अंदर ऑक्सीजन जा रही है, ऑक्सीजन जा रही है, क्या काम है ऑक्सीजन का? ऑक्सीडेशन करना। तो ये ऑक्सीडाइज करेगी हमारे मैक्रो मॉलिक्यूल, याद रखना ये मैक्रो है, माइक्रो नहीं है। मैक्रो मॉलिक्यूल को जिसको हम लोग फूड कह रहे हैं, उसको ये ऑक्सीडाइज करके एनर्जी रिलीज कराएगी और कोई प्रोसेस ऐसा होगा जिससे हमें एटीपी बनाने को मिल जाएगा। अब बात आती है कि भाई आप रिलीज़ तो एनर्जी बाद में करवाओगे, आप एनर्जी रिलीज़ तो बाद में करवाओगे, पहले आपके पास फूड भी तो होना चाहिए। तो ये फूड कहाँ से आता है? तो फूड बनाने वाली सिर्फ दो चीज़ें हैं, या तो ग्रीन प्लांट्स या साइनोबैक्टीरिया। ये चीज़ याद रखना कि भाई फोटोसिंथेसिस नाम का जो प्रोसेस है हमारा, फोटोसिंथेसिस, ये जो प्रोसेस है हमारा, ये जिस जिस में हो सकता है हर वो चीज़ हमारी फूड प्रोडक्शन करेगी। और वो कहाँ पे होता है? ग्रीन प्लांट्स के अंदर और साइनोबैक्टीरिया के अंदर, बस यहीं पे हो सकता है। एनसीईआरटी ने क्या बोला? ओनली, यानी सिर्फ और सिर्फ ग्रीन प्लांट्स और साइनोबैक्टीरिया ऐसी दो चीज़ें हैं जो अपना खुद का खाना बना सकती हैं, यानी फोटोसिंथेसिस कर सकती हैं। अब फोटोसिंथेसिस में क्या होता है? फोटो का मतलब लाइट, सिंथेसिस का मतलब कुछ बनाना, यानी हम लोग फूड प्रिपेयर कर रहे हैं फोटो यानी लाइट की मदद से। तो हम लोग लाइट एनर्जी को ट्रैप कर रहे हैं और उसको कन्वर्ट कर दे रहे हैं केमिकल एनर्जी के अंदर। आपने एक बहुत फेमस लॉ सुनी होगी जब बचपन से ही कि energy can neither be created nor can it be destroyed but it can be converted into one form into another. तो हमने क्या किया है, लाइट एनर्जी को ट्रैप किया है और उसको कन्वर्ट कर दिया है केमिकल एनर्जी में। और ये जो केमिकल एनर्जी कन्वर्ट हुई लाइट एनर्जी से, ये किस फॉर्म में स्टोर्ड हुई? ये बॉन्ड्स की फॉर्म में स्टोर हुई कि हमने कार्बोहाइड्रेट सिंथेसाइज कर लिया, प्रोटीन सिंथेसाइज कर लिया, हमारा फैट सिंथेसाइज कर लिया। और इन चीज़ों को हम लोग क्या कहेंगे कि हमारे रेस्पिरे सबस्ट्रेट्स की तरह काम कर रहे हैं, रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स की तरह काम कर रहे हैं। हम लोग क्या कर रहे हैं, ट्रैप कर रहे हैं लाइट एनर्जी को और कन्वर्ट कर दे रहे हैं इसको केमिकल एनर्जी में, जो कि स्टोर हो जा रहा है कार्बोहाइड्रेट्स के बॉन्ड में। ये फोटोसिंथेसिस के अंदर प्रोडक्शन होता है कार्बोहाइड्रेट्स का, जैसे ग्लूकोज, सुक्रोज, स्टार्च वगैरह का। ये चीज़ ध्यान रखना कि फोटोसिंथेसिस के अंदर जो लाइट एनर्जी हमने ट्रैप करी है उसको कन्वर्ट किया केमिकल एनर्जी के अंदर, और ये केमिकल एनर्जी कार्बोहाइड्रेट्स के बॉन्ड्स की फॉर्मेट में हमने स्टोर कर ली। एग्जाम्पल नहीं इनके तो ग्लूकोज, सुक्रोज, स्टार्च वगैरह हो गया। अब बात आई क्या कि एनसीईआरटी ने क्या बोला हमसे कि प्लांट्स के अंदर भी इसके आगे एक शब्द लगाया ग्रीन, और साइनोबैक्टीरिया हमें पता है ये इसको ब्लू ग्रीन एल्गे बोलते हैं। साइनोबैक्टीरिया को हम लोग ब्लू ग्रीन एल्गे बोलते हैं। ग्रीन प्लांट्स और साइनोबैक्टीरिया के अंदर क्या खासियत है कि इन दोनों के अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है। तो वही चीज़ एनसीईआरटी आपको बता रही है कि we must remember that in green plants also not all the cells, not all the tissues and not all the organs photosynthesize. Only the cells containing chloroplast that are most often located in superficial layers carry out photosynthesis. Green plants के अंदर भी कौन कर पाएगा फोटोसिंथेसिस? वो वो चीज़ें जिसके अंदर the cells that contain chloroplast, only those cells, सिर्फ और सिर्फ वो सेल्स जिसके अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट होगा वो फोटोसिंथेसिस शो कर पाएगा। और हमें पता है कि ये सुपरफिशियल लेयर्स के अंदर लोकेटेड होगा। ऑब्वियसली भाई जब इसको लाइट से बनाना है तो सुपरफिशियल ही रहना पड़ेगा। फिर एनसीईआरटी कह रही है hence even in green plants, green plants में भी ऑल अदर ऑर्गन्स जो फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहे, या ऑल अदर टिश्यूज़ जो फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहे, या ऑल अदर सेल्स जो फोटोसिंथेसिस नहीं कर रहे और ये नॉन ग्रीन है यानी इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट नहीं है, इनको भी खाना चाहिए ऑक्सीडेशन करने के लिए। They also need food for oxidation. तो आप ये चीज़ समझ लो, ये जो फूड बना रहे हैं ऑक्सीडेशन करके हम लोग, ये ऑक्सीडेशन करेंगे हम लोग अपने मैक्रोमोलिक्यूल फूड की। अब ये जो फूड बनाने वाला काम है ये सिर्फ ग्रीन प्लांट्स के अंदर और साइनोबैक्टीरिया के अंदर हो रहा है क्योंकि इनके अंदर क्लोरोप्लास्ट प्रेजेंट है। जहाँ जहाँ क्लोरोप्लास्ट नहीं है उसको जो है फूड प्रोवाइड करने का भी काम इन्हीं दोनों लोगों का है। ग्रीन प्लांट के अंदर लीव्स के अंदर अगर फोटोसिंथेसिस हो रहा है तो स्टेम के अंदर अगर कोई सेल जो है फूड डिमांड कर रहा है तो वो लीव्स से होकर के जाएगा। यही चीज़ एनसीईआरटी ने यहाँ समझाने की कोशिश करी है कि इवन इन ग्रीन प्लांट्स बाकी के जो अदर ऑर्गन्स हैं, चाहे बाकी के जो टिश्यूज़ हैं, बाकी के जो सेल्स हैं जो ग्रीन नहीं हैं, उनको भी फूड चाहिए ताकि वो ऑक्सीडेशन कर पाएँ फूड की और उससे एनर्जी रिलीज़ करवा पाएँ। इसीलिए क्या है कि फूड को ट्रांसलोकेट करना पड़ेगा, यानी लॉन्ग डिस्टेंस ट्रांसपोर्ट करना पड़ेगा to all non green parts. जो भी नॉन ग्रीन पार्ट्स हैं उसके पास उस उन तक फूड को पहुंचाना पड़ेगा। अब बात आती है क्या कि भाई हमने बात करी कि ग्रीन प्लांट्स और साइनोबैक्टीरिया के अंदर जिसमें क्लोरोप्लास्ट है वो तो खुद का खाना बना ले रहे हैं, तो ये क्या हो गए, ये हो गए हमारे ऑटोट्रॉफ्स। हेटेरोट्रॉफ्स क्या होते हैं? हेटेरोट्रॉफ्स वो ऑर्गेनिज्म है जो इनके ऊपर डिपेंडेंट होंगे। अब अगर तो हेटेरोट्रॉफ्स के अंदर डायरेक्टली डिपेंडेंट है, यानी डायरेक्टली पेड़ को खा ले रहा है तो वो हर्बीवोर हो गया, और अगर कोई भाई, अ, उस चीज़ को खा रहा है जो पेड़ को खाता है तो हमारा वो कार्निवोर हो गया। जैसे प्लांट था हमारा, प्लांट को खाया रैबिट ने, तो हमारा रैबिट क्या हो गया, हर्बीवोर हो गया। या प्लांट को खा लिया हमारी काउ ने, तो काउ हो गई हमारी क्या, हर्बीवोर। लेकिन प्लांट था, प्लांट को खाया हमारे डियर ने, हिरण ने, और डियर को खाया लायन ने, तो लायन ने अल्टीमेटली खाया क्या, प्लांट के थ्रू ही जो एनर्जी आई थी उसी को तो कंज्यूम किया, इसलिए यहाँ इनडायरेक्टली बोला। इनको हम लोग बोला कार्निवोर, कि ये वाले जो सेकंड वाले हैं इनको बोलेंगे कार्निवोर, सेकंड ट्रॉफिक लेवल वालों को, और जो फर्स्ट ट्रॉफिक लेवल वाले हैं उनको हम लोग हर्बीवोर कहेंगे। ये चीज़ आई, इसीलिए एनसीईआरटी यहाँ कहती है hence food has to be translocated to all non green parts. फिर एनिमल्स हेटेरोट्रॉफिक होते हैं और ये फूड जो है ऑब्टेन करते हैं अपना प्लांट से, चाहे डायरेक्टली चाहे इनडायरेक्टली। फिर तीसरी कैटेगरी आती है सैप्रोफाइट्स की। सैप्रोफाइट्स क्या काम कर रही है कि ये डेड और डीकेइंग मैटर के ऊपर डिपेंडेंट है। अब भाई बात ये देखो कि चाहे वो डेड और डीकेइंग मैटर पे ही डिपेंडेंट है सैप्रोफाइट हमारी फंगाई, लेकिन ये डेड और डीकेइंग मैटर बना कैसे था? ये तो फोटोसिंथेसिस से ही बना है। तो इसीलिए What is important to recognise कि भाई इंपॉर्टेंट क्या है पहचानना कि अल्टीमेटली सारा का सारा फूड जो हम लोग रेस्पायर कर रहे हैं लाइफ प्रोसेसेस के लिए, वो कहाँ से आ रहा है? फोटोसिंथेसिस से ही आ रहा है। ये सारी बात हुई हमारी। इसके बाद हम लोग बात करने वाले हैं इस चैप्टर के अंदर सेलुलर respiration की। उससे पहले हम लोग मूव ऑन करें, मैं आपका ध्यान वापस से यहाँ पर लाऊं कि एनसीईआरटी ने हमको क्या बताया कि ग्रीन प्लांट्स और साइनोबैक्टीरिया जो है ये अपना प्रिपेयर कर सकते हैं ओन फूड। अब साइनोबैक्टीरिया के बारे में कुछ हम लोग चीज़ें पढ़ लेते हैं जो मैंने सारी की सारी एनसीईआरटी में जहाँ जहाँ साइनोबैक्टीरिया दिया है उसको जमा कर लिया एक जगह। अब एनसीईआरटी यहाँ हमसे कह रही है कि साइनोबैक्टीरिया के बारे में अगर हम लोग बात करें तो साइनोबैक्टीरिया के बारे में क्या कह रही है कि साइनोबैक्टीरिया यूनिसेलुलर हो सकता है और कॉलोनियल भी हो सकता है, कि ये यूनिसेलुलर एक सेल वाला भी हो सकता है और ये भी हो सकता है कि ये कॉलोनीज फॉर्म करे, या ये फिलामेंटस भी हो सकता है, फिलामेंटस के फॉर्म में भी देखने को मिल सकता है हमें। फ्रेश वाटर में भी रह सकती है हमारी साइनोबैक्टीरिया और मरीन में, समंदर में भी रह सकता है, और ये ज़मीन पे भी रह सकता है, टेरेस्ट्रियल भी है ये। फिर बात आती है कि अगर तो ये कॉलोनियल है, कॉलोनी जो है वो जनरली, जनरली बोल रहा है, not always, generally का मतलब हमेशा नहीं, लेकिन हाँ पॉसिबल है कि जो कॉलोनीज फॉर्म कर रहे हैं, कर रही है हमारी साइनोबैक्टीरिया, ये क्या हो, जेलेटिनस शीथ से कवर्ड हो। अच्छा, they are often, हमेशा नहीं लेकिन ऑफन फॉर्म करते हैं क्या, blooms in polluted water bodies. और कुछ जो हैं, सम, सम का मतलब कुछ, सारे नहीं, कुछ, कुछ जो हैं इन साइनोबैक्टीरिया में से ये एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर सकते हैं, और फिक्स कर सकते हैं किन सेल्स के अंदर, स्पेशलाइज्ड सेल्स के अंदर, जिसको हम लोग हेटेरोसिस्ट बोलेंगे। वो स्पेशलाइज्ड सेल्स जिसके अंदर कुछ हमारे साइनोबैक्टीरिया एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर सकते हैं, उन सेल्स का नाम क्या है, उन स्पेशलाइज्ड सेल्स का नाम है हेटेरोसिस्ट। और हमारे साइनोबैक्टीरिया के एग्जाम्पल्स क्या हैं, नॉस्टॉक और एनाबेना। अब मैं आपको याद कराऊं कि इनकी याद कैसे रखने हैं। देखो साइनोबैक्टीरिया, साइनोबैक्टीरिया आपने नाम पढ़ा है, ठीक है। अब इसके अंदर ये जो वर्ड है साइनो, इसके ऊपर ध्यान गौर करो तो ए से क्या हो गया एनाबेना, एन से क्या हो गया नॉस्टॉक, और ओ से क्या हो गया ऑसिलेटोरिया। ये तीन एनसीईआरटी में एग्जाम्पल्स आपको यहाँ दे रखे हैं ट्वेल्थ की एनसीईआरटी में, एनाबेना, नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया। तो ये साइनो से ए एन ओ, इस तरीके से आप इस एग्जाम्पल्स को याद रख सकते हो। फिर फर्दर मूव ऑन करें, एनसीईआरटी और क्या कहती है हमारे बारे में, इसके साइनोबैक्टीरिया के बारे में, कि जो साइकस है, साइकस के अंदर कुछ स्पेशलाइज्ड रूट्स होती हैं, और ये रूट्स कैसी होती हैं, स्मॉल होती हैं, स्मॉल स्पेशलाइज्ड रूट्स होती हैं, जिसको हम लोग कोरलॉइड रूट्स कहते हैं। और ये जो कोरलॉइड रूट्स हैं हमारे साइकस की, इसके अंदर नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरिया हमें देखने, देखने को मिलता है।
फिर से बात करें, एनसीईआरटी क्या कह रही है, साइकस के केस में स्मॉल स्पेशलाइज्ड रूट्स प्रेजेंट हैं जिसको कोरोलॉइड रूट्स कहते हैं हम लोग, और इसके अंदर हमारा नाइट्रोजन फिक्सिंग साइनोबैक्टीरिया देखने को मिलता है। इसको कैसे याद रखोगे, तो इसको याद रखोगे सी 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 से, कि साइकस के अंदर कोरलॉइड रूट्स हैं और इसके अंदर साइनोबैक्टीरिया हमें देखने को मिलेगा। फिर फर्दर हम लोग बात करें एनसीईआरटी अब यहाँ cell the unit of life chapter के अंदर हमसे क्या कहती है कि कुछ प्रोकैरियोट्स हैं जैसे साइनोबैक्टीरिया, इसके अंदर कुछ मेम्ब्रेनस एक्सटेंशंस हमें साइटोप्लाज्म के अंदर देखने को मिलती है जिसको हम लोग क्रोमैटोफोर्स कहेंगे, और इनके अंदर पिगमेंट्स प्रेजेंट होंगे। अब इस क्रोमैटोफोर के अंदर पिगमेंट जो प्रेजेंट है, हमें पता है कि भाई साइनोबैक्टीरिया का नाम क्या है हमारा, ब्लू ग्रीन एल्गे, तो क्लोरोफिल ए प्रेजेंट होता है इसके अंदर। ये एनसीईआरटी हमें और जगह बताएगी, एनसीईआरटी हमें ये चीज़ बताती है यहाँ पर कि साइनोबैक्टीरिया कैसे हैं, ऑटोट्रॉफिक माइक्रोब्स हैं, यानी फोटोसिंथेसिस करने वाले माइक्रोब्स हैं, जो कि वाइडली डिस्ट्रीब्यूटेड है कहाँ पे, एक्वेटिक में भी है और टेरेस्ट्रियल एनवायरनमेंट्स में भी है। एक्वेटिक का मतलब दोनों हो गया, फ्रेश वाटर में भी हो गया और मरीन में भी हो गया, और टेरेस्ट्रियल में तो था ही ये। मैनी ऑफ विच यानी काफ़ी जो हैं उसमें से एटमॉस्फेरिक नाइट्रोजन को फिक्स कर सकते हैं, जैसे एनाबेना, नॉस्टॉक और ऑसिलेटोरिया। पैडी फील्ड्स के अंदर, चावल के खेतों में साइनोबैक्टीरिया जो है एक इंपॉर्टेंट बायोफर्टिलाइजर की तरह काम करता है। ब्लू ग्रीन एल्गे यानी साइनोबैक्टीरिया ऐड करता है organic matter to the soil और इंक्रीज कर देता है उसकी फर्टिलिटी को। ये चीज़ हो गई हमारी बात। फिर बात आई कि नाइट्रोजन फिक्सिंग माइक्रोब्स जो हैं वो फ्री लिविंग भी हो सकते हैं और सिम्बायोटिक भी हो सकते हैं। फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सिंग कैसे हैं हमारे, ए और बी। फ्री लिविंग के अंदर क्या हो गया हमारा, ए और बी, के एजोटोबैक्टर और बीजरिंकिया। और रोडोस्पिरिलम की बात करें हम लोग तो ये एनारोबिक है और फ्री लिविंग है। कि इसके अंदर ये देखो कि एरोबिक के एग्जाम्पल्स के अंदर क्या दिया हमें, ए बी यानी एजोटोबैक्टर और बीजरिंकिया, और ये फ्री लिविंग है। तीसरा एक और फ्री, फ्री लिविंग है हमारा रोडोस्पिरिलम, लेकिन रोडोस्पिरिलम जो है हमारा एनारोबिक कंडीशंस में मिलेगा और ये एजोटोबैक्टर और हमारा बीजरिंकिया हमें ऑक्सी इसमें देखने को मिलेगा, एरोबिक कंडीशन में मिलेगा, ऑक्सीजन की प्रेजेंस में देखने को मिलेगा। फिर बात आती है क्या कि in addition to a number of cyanobacteria such as Anabaena और नॉस्टॉक, ये फ्री लिविंग नाइट्रोजन फिक्सचर्स भी हैं। ये चीज़ हमें देखने को मिली कि सिम्बायोटिक भी हो सकते हैं और ये फ्री लिविंग भी हो सकते हैं। और फ्री लिविंग के अंदर हमने देखा कि एरोबिक हैं और नॉन एरोबिक हैं, यानी एनारोबिक हैं। तो एरोबिक के अंदर ए और बी आ गया हमारा, एजोटोबैक्टर और बीजरिंकिया, और इसके अंदर एनारोबिक के अंदर हमारा रोडोस्पिरिलम हो गया। ये चीज़ हमने बात कर ली इसके बारे में। लास्टली हम लोगों को इकोलॉजी यूनिट के अंदर हमें देखने को मिलेगा कि जो साइनोबैक्टीरिया है, जिसको हम लोग फोटोसिंथेसाइजिंग एल्गे भी, एल्गे भी कह सकते हैं, क्योंकि ये ऑटोट्रॉफिक माइक्रोब है। अब इसका जो है एक म्यूचुअलिज्म का रिश्ता देखने को मिलता है हमारे लाइचन्स के केस में। लाइकन बोलो या लाइचन्स, जो भी आपको कहना है वो आप कह सकते हो।
कि इसके अंदर लाइकेंस के अंदर क्या देखने को मिल रहा है हमें, या लाइचन्स के अंदर क्या देखने को मिल रहा है कि एक फंगस प्रेजेंट होती है और दूसरा हमारा ये साइनोबैक्टीरिया यानी ब्लू ग्रीन एल्गे देखने को मिलता है। फंगस क्या का, फंगस का क्या काम है हमारा? फंगस का काम ये है कि ये हेल्प करती है प्लांट को एब्जॉर्प्शन ऑफ एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स में सॉइल से। और हमारी ब्लू ग्रीन एल्गे का क्या काम है? ये प्रोवाइड करती है फंगाई को एनर्जी यील्डिंग कार्बोहाइड्रेट्स दे करके। यानी हमारी ब्लू ग्रीन एल्गे, इसका क्या मतलब है कि ये करेगी फोटोसिंथेसिस और मिनरल अब्जॉर्प्शन वगैरह का काम हमारी फंगाई करेगी। तो हमारा फाइकोबायोंट क्या हो गया? फाइकोबायोंट यानी फोटोसिंथेसिस वाला कंपोनेंट हमारा है ब्लू ग्रीन एल्गे हो गई। ये चीज़ है इसके अंदर। This was all about cyanobacteria जो मुझे अलग अलग जगह से डिस्कस करना था। अब फर्दर मूव ऑन करते हैं हम लोग हमारे सेलुलर respiration वाले चैप्टर पे। अब सेलुलर respiration के अंदर क्या होता है कि सेलुलर respiration के अंदर हमें क्या देखने को मिलता है कि this chapter deals with cellular respiration, यानी mechanism of breakdown of food material within the cell. Cell के अंदर विद इन द सेल हम लोग क्या करेंगे, हमारी ब्रेक डाउन करेंगे फूड मटेरियल्स की और रिलीज़ करेंगे एनर्जी को। और ये नहीं है कि रिलीज़ करके उसको छोड़ देंगे, नहीं, उस एनर्जी को ट्रैप करेंगे किस चीज़ के लिए, एटीपी की सिंथेसिस के लिए। ये सब इंपॉर्टेंट है, भूलना नहीं है कि सेलुलर respiration के अंदर हम लोग क्या कर रहे हैं, ब्रेक डाउन कर रहे हैं फूड मटेरियल का, कहाँ पर, विद इन द सेल ये काम हो रहा है। और इससे क्या होगा, रिलीज होएगी एनर्जी हमारी और इस एनर्जी को ट्रैप किया जाएगा एटीपी के सिंथेसिस के लिए। फिर हम लोग फर्दर आगे बात करें क्या कि photosynthesis of course takes place within the chloroplast. Photosynthesis जो है हमारा ऑफ कोर्स, मतलब ये भाई बहुत ज़रूरी बात है कि ये क्लोरोप्लास्ट के अंदर ही होता है। कहाँ पर, यूकैरियोट्स में। भाई क्लोरोप्लास्ट किस में होएगा, यूकैरियोट्स के अंदर होगा। अच्छा ये चीज़ देखो, अब अभी हमने क्या बात करी है कि फोटोसिंथेसिस क्लोरोप्लास्ट के अंदर हो रहा है यूकैरियोट्स के अंदर। तो भाई साइनोबैक्टीरिया तो हमारी क्या है, साइनोबैक्टीरिया ब्लू ग्रीन एल्गे है हमारी, तो क्या उसको हम लोग इसके इस केस में रखेंगे? हमने अभी यहाँ क्या बात करी थी, उसके अंदर हमें क्रोमैटोफोर्स देखने को मिलते हैं जिसके अंदर पिगमेंट्स प्रेजेंट होंगे। बहरहाल आगे चलें हम लोग। Photosynthesis of course takes place within the, uh, within the chloroplast in the eukaryotes, whereas the breakdown of complex molecules to yield energy takes place in the cytoplasm or the mitochondria. अब यहाँ पे एनसीईआरटी ने हमने ये हमें हमें ये बताया कि फोटोसिंथेसिस के अंदर खाना बना कहाँ पे था, क्लोरोप्लास्ट के अंदर बना था खाना, और इसको हम लोग ऑक्सीडाइज कहाँ कर रहे हैं, साइटोप्लाज्म और माइटोकॉन्ड्रिया में। ये चीज़ याद रखना कि खाना बना कहाँ पे था, क्लोरोप्लास्ट में, और इस खाने को तोड़ करके एनर्जी कहाँ पे रिलीज होएगी, साइटोप्लाज्म में और माइटोकॉन्ड्रिया में।
अब बात आती है क्या कि जो साइटोप्लाज्म है उसके अंदर भाई मान लो माइटोकॉन्ड्रिया किसी के अंदर नहीं है, जैसे भाई हमारे प्रोकैरियोट्स हैं उनके अंदर माइटोकॉन्ड्रिया तो नहीं है, अब वो क्या करेंगे, तो उनके अंदर सिर्फ और सिर्फ वो स्टेप्स होंगे जो साइटोप्लाज्म में देखने को मिल रहे हैं। तो ये साइटोप्लाज्म वाले स्टेप्स ना हमारे को सबके अंदर देखने को मिलेंगे, चाहे वो एरोबिक हो चाहे वो नॉन एरोबिक हो, और चाहे वो प्रोकैरियोट हो चाहे वो यूकैरियोट हो, चाहे तो ये साइटोप्लाज्म वाला जो फैक्टर है वो कॉमन रहेगा। और वो फैक्टर क्या है हमारा, उस फैक्टर को हम लोग बोलते हैं, उस साइकिल को हम लोग कहते हैं ग्लाइकोलाइसिस। ग्लाइकोलाइसिस जो है ये साइटोप्लाज्म में होती है। अब चाहे हमारा कोई cell irrespective of the fact कि वो प्रोकैरियोटिक है या यूकैरियोटिक है, अगर तो एनारोब है, एनारोब है तो वो साइटोप्लाज्म वाली साइकिल शो करेगा और माइटोकॉन्ड्रिया वाली नहीं शो करेगा। पहली बात ये। दूसरी बात क्या, अगर हमारा कोई प्रोकैरियोट है तो प्रोकैरियोट के अंदर सिर्फ पॉसिबल ही साइटोप्लाज्मिक वाली चीज़ है, यानी ग्लाइकोलिसिस है, क्योंकि प्रोकैरियोट्स के अंदर माइटोकॉन्ड्रिया नहीं होगी, क्योंकि ये सेल ऑर्गेनली है, तो प्रोकैरियोट के अंदर सिर्फ और सिर्फ ग्लाइकोलिसिस चलेगी। लेकिन यूकैरियोट के अंदर हमारा साइटोप्लाज्म वाला ग्लाइकोलिसिस भी चलेगा और माइटोकॉन्ड्रिया के अंदर होने वाली फर्दर रिएक्शन जिसको, जिसके अंदर सबसे बड़ी रिएक्शन टीसीए साइकिल है, वो भी होगी। यही चीज़ आपको समझनी है। अब आगे एनसीईआरटी क्या कह रही है, the breaking of CC bonds, carbon carbon के जो बॉन्ड को तोड़ना है, of complex compounds through oxidation within the cell, oxidation के थ्रू तोड़ना है हमें सीसी बॉन्ड्स को। कहाँ पर हैं ये, with in the cells present हैं। इससे क्या होगा, रिलीज होएगा एक कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ एनर्जी, और इसको हम लोग कहेंगे respiration. Respiration में हमने क्या किया कि कार्बन कार्बन बॉन्ड्स को तोड़ा, जो कि सेल्स के अंदर हमने किया ये काम किसके थ्रू, ऑक्सीडेशन के थ्रू। इससे क्या हुआ, कंसिडरेबल अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है रिलीज हो गई एक प्रोसेस के अंदर जिसको हमने respiration कहा। वो कंपाउंड जिनको ऑक्सीडाइज किया हमने, चाहे वो कार्बोहाइड्रेट थे, चाहे वो फैट थे, चाहे वो प्रोटीन थे, चाहे वो ऑर्गेनिक एसिड्स थे, उनको हम लोग कहेंगे कि ये रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स हैं। यूजुअली क्या होता है कि कार्बोहाइड्रेट्स को ऑक्सीडाइज किया जाता है ताकि रिलीज हो पाए हमारी एनर्जी, लेकिन प्रोटीन को, फैट को और ऑर्गेनिक एसिड्स को भी रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट्स की तरह यूज़ किया जा सकता है कुछ प्लांट्स के अंदर अंडर अंडर सर्टेन कंडीशंस। बात आई आगे कि एनसीईआरटी कह रही है during oxidation within a cell, oxidation करते हुए एक सेल के अंदर सारी की सारी एनर्जी जो कंटेंट होती है रेस्पिरेटरी सबस्ट्रेट में वो रिलीज नहीं होती, it is not released free into the cell, या ये समझ लो एक सिंगल स्टेप के अंदर हम लोग इसको रिलीज नहीं करते, या यूँ कहो कि भाई अगर कर भी लें तो उसका कोई फ़ायदा नहीं होगा। इसको कैसे किया जाता है फिर, it is release in a series, series में हम लोग इसको रिलीज़ करते हैं स्लो स्टेप वाइज रिएक्शंस के अंदर जो कंट्रोल्ड होते हैं एंजाइम्स के थ्रू, और इसको ट्रैप करते हैं हम लोग केमिकल एनर्जी की फॉर्म में, जो कि हमारा एटीपी।
की तरह बन करके आखिर में सामने आता है और इसीलिए हम लोग एटीपी को हमारी energy currency of the cell कहते हैं। हमने क्या किया कि पूरी की पूरी एनर्जी को एक बार में रिलीज़ करके वेस्ट कर देना ये बेहतर नहीं है, इसीलिए हमने ये अप्रोच अपनाई कि हम लोग इसको सीरीज़ में तोड़ेंगे, स्टेप वाइज रिएक्शंस के अंदर तोड़ेंगे धीरे धीरे, और ये जो स्टेप वाइज रिएक्शंस हैं ये हमारे एंजाइम्स के थ्रू कंट्रोल्ड होंगे और हर स्टेप पे इसको हम लोग जो है एटीपी के फॉर्म में कन्वर्ट करने की कोशिश करेंगे। Hence, it is important to understand that the energy released by oxidation in respiration is not used directly, या यूं कहो cannot be used directly, but is used to synthesize ATP. आप पहले एटीपी बनाओगे फिर एटीपी को इस्तेमाल करोगे, which is broken down whenever and wherever. जब भी और जहां भी एनर्जी की ज़रूरत है तब आप एटीपी को खर्च करोगे। ये इस तरीके से समझ सकते हो आप। अगर भाई आप किसी जगह पे जॉब कर रहे हो और भाई आपको महीने का राशन चाहिए, तो आप ये नहीं है कि सरकार आपके यहाँ जो है प-, वो भेज देगी, आपका जि-, जहाँ भी आप कंपनी में काम कर रहे हो तो आपका बॉस जो है, आपका ओनर आपको सीधा भैया आटे का कट्टा भेज दिया, चावल का कट्टा भेज दिया, ऐसे नहीं होगा। वो पहले आपको आपकी सैलरी देगा और उस सैलरी की मदद से आप अलग-अलग जगह उसको इन्वेस्ट करोगे कि आपको चावल खरीदना है, आपने चावल खरीदा, आपको वीट खरीदना है, गेहूं खरीदना है, वो खरीद लिया, आटा खरीदा, कुछ भी खरीदना है आपको, वो सैलरी के थ्रू खरीदोगे। सेम काम हो रहा है हमारा प्लांट्स के अंदर कि हम लोग जो हैं क्या respiration के अंदर, सॉरी, चाहे respiration ह्यूमंस में हो रही है चाहे किसी में भी हो रही है, respiration के अंदर हम लोग एनर्जी रिलीज़ करवा के एटीपी में कन्वर्ट कर ले रहे हैं। एटीपी क्या है, हमारी सैलरी की तरह है, करेंसी की तरह है, और एटीपी को हम लोग हर उस जगह खर्च करेंगे जहाँ पे हमें एनर्जी चाहिए। Hence, it is important to understand that the energy released by oxidation is res-, in respiration is not used directly, or rather cannot be used directly, but is used to synthesize ATP. पहले आप एटीपी बनाओगे, फिर एटीपी को ब्रोक करोगे, यानी ब्रोक, ब्रेक करोगे, which is broken down whenever and wherever. जब भी और जहां भी एनर्जी की ज़रूरत है तब एटीपी को तोड़ा जाएगा। Hence ATP acts as the energy currency of the cell. यहाँ से अब आपका एक एजर्शन रीजन का क्वेश्चन बन सकता है कि हेंस ये रीजन बन जाएगा कि एटीपी जो है एनर्जी करेंसी की तरह क्यों काम कर रहा है, उसका एजर्शन ये रहा, उसका रीजन ये रहा ऊपर। This energy trapped in ATP is utilized in various energy requiring processes of the organism. Energy जो ट्रैप्ड है एटीपी के फॉर्म में उसको यूटिलाइज कर लेंगे हम लोग वेरियस एनर्जी रिक्वायरिंग प्रोसेसेस के रूप में कि भाई वेरियस जो जहाँ जहाँ पे भी जिस जिस प्रोसेस में एनर्जी चाहिए वहाँ पे हम लोग एटीपी के अंदर जो एनर्जी ट्रैप है उसको यूटिलाइज करेंगे। और कार्बन स्केलेटन, अब ये बहुत इंपॉर्टेंट एरिया है, अगर आपने बहुत डीप स्टडी करी है एनसीईआरटी की तो आपको ये समझ में आने वाला है कि and the carbon skeleton produced during the respiration is used as precursor for biosynthesis of other molecules in the cell. हमने एक बात कही कि भाई हम लोग अब तक बात कर रहे हैं कि जो भी कॉम्प्लेक्स हमारा मैक्रो मॉलिक्यूल था उसको हम लोग थोड़ा थोड़ा छोटा छोटा तोड़ तोड़ के तोड़ तोड़ के क्या करेंगे, स्मॉल कंपाउंड में बनाएंगे और इससे हम लोग अपनी एनर्जी लेते जाएंगे, एनर्जी लेते जाएंगे। तो हम लोग जब किसी चीज़ को काट रहे हैं, क्या कर रहे हैं, काट रहे हैं छोटे छोटे चीज़ में, तो हम लोग क्या कर रहे हैं, कैटाबॉलिज्म कर रहे हैं, है कि नहीं। कैटाबॉलिज्म के अंदर आना ना, कैटा काटा, तो काटने का काम है छोटे छोटे में, तो क्या हो गया, कैटाबॉलिज्म हो गया। तो हमारा respiration तो भैया इस तरीके से क्या होना चाहिए, ये क्या होना चाहिए, हमारा कैटाबॉलिक प्रोसेस होना चाहिए। लेकिन एनसीईआरटी हमसे क्या कह रही है कि जो कार्बन स्केलेटन है जो प्रोड्यूस हुआ है respiration के अंदर, उसको हम लोग यूज़ कर लेते हैं प्रिकर्सर की तरह बायोसिंथेसिस के लिए। बायोसिंथेसिस का मतलब हो गया एनाबॉलिज्म के लिए भाई यूज़ कर ले रहे हैं हम लोग, और एनाबॉलिज्म का मतलब है बायोसिंथेसिस। कैटाबॉलिज्म का क्या मतलब था, ब्रेकडाउन वाली चीज़। अब भाई जब इसको बायोसिंथेसिस के लिए आप यूज़ कर ले रहे हो अदर मॉलिक्यूल्स की इन the sales, तो ये होता कैसे, ये हम लोग आखिर में पढ़ेंगे। लेकिन एनसीईआरटी ने आपको यहीं पे बता दिया इस लाइन से कि जो respiration है ये हमारा एम्फीबॉलिक पाथवे है, यानी इससे कैटाबॉलिज्म तो होता ही है जो आप यहाँ देख सकते हो, और बायोसिंथेसिस यानी एनाबॉलिज्म भी हम लोग यूज़ कर सकते हैं, इसमें से प्रिकर्सर्स की तरह इसको यूज़ कर सकते हैं कार्बन स्केलेटन जो इसने प्रोड्यूस किया है, और इसलिए ये एनाबॉलिज्म हो जाएगा। इसलिए इस चैप्टर के लास्ट में एनसीईआरटी आपको जाके ये बताएगी कि ये जो है respiration हमारा एक एम्फीबायो एम्फीबॉलिक पाथवे है, यानी कैटाबॉलिज्म और एनाबॉलिज्म दोनों पॉसिबल हैं। आपको एनसीईआरटी ने ये एम्फीबॉलिक पाथवे है इसका इशारा इसी लास्ट लाइन के अंदर कर दिया है। ये था हमारा पूरा का पूरा इंट्रोडक्शन respiration in Plants के बारे में। अब हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं इस वाले टॉपिक को जो एनसीईआरटी हमसे कह रही है क्या पेड़ सांस लेते हैं। क्या पेड़ सांस लेते हैं, मैं आपसे पूछता हूँ क्या पेड़ सांस लेते हैं? भाई एनसीईआरटी सीधा सीधा कहती है कि भाई इस इस सवाल का जो जवाब है वो डायरेक्ट तो नहीं है, सीधा सीधा जवाब नहीं है। लेकिन हाँ, आप अगर ये पूछते हो कि यस कि क्या पेड़ जो हैं वो ऑक्सीजन ले रहे हैं respiration के लिए और कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ रहे हैं बाहर, तो बिल्कुल ऐसा तो हो रहा है। जैसे हम लोग ह्यूमंस के केस में देख रहे थे कि हम लोग ह्यूमंस क्या हैं, ऑक्सीजन को अंदर ले रहे थे, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर छोड़ रहे थे, यही प्लांट्स में भी देखने को मिल रहा है। Yes, plants require oxygen for respiration to occur and they also give out carbon dioxide. Hence plants have systems in place जो कि इंश्योर करते हैं ऑक्सीजन की अवेलेबिलिटी।
लेकिन अनलाइक एनिमल्स, एनिमल्स के यहाँ, एनिमल्स की तरह इनमें क्या देखने को नहीं मिलता भाई। हमारे यहाँ पूरा का पूरा रेस्पिरेटरी सिस्टम है, हमने पढ़ा भी रेस्पिरेटरी सिस्टम के भाई लंग्स हैं हमारा, ट्रैकिया है, इस तरीके से एल्वियोलाई हैं, पूरा का पूरा डायफ्राम, पूरा एक मैकेनिज्म है हमारे यहाँ। यहाँ कोई स्पेशलाइज्ड ऑर्गन नहीं है, no specialised organs for gaseous exchange. लेकिन इनके पास स्टोमेटा और लेंटिसेल्स नाम का, लेंटिसेल्स नाम की ओपनिंग्स प्रेजेंट हैं जो इस काम को करती हैं। There are several reasons why plants can get along without respiratory organs. NCERT हमसे कह रही है कि ऐसे बहुत सारे रीजंस हैं जिसकी वजह से प्लांट्स को कोई भी रेस्पिरेटरी ऑर्गन की ज़रूरत नहीं है। Plants can get along without respiratory organs. अब इसके क्या-क्या रीज़न है? पहला रीज़न एनसीईआरटी का क्या, क्या, क्या है वो सुनो। एनसीईआरटी का पहला रीज़न ये है कि भाई हर प्लांट का जो पार्ट है, प्लांट का जो हर पार्ट है, ईच प्लांट पार्ट यानी प्लांट का जो हर पार्ट है वो अपना ध्यान खुद रखता है। Take care of its own gaseous exchange needs. जो भी उसको गैस एक्सचेंज की रिक्वायरमेंट है वो अपना ध्यान खुद रखेगा। और दूसरी बात क्या कि जब वो खुद ध्यान रख रहा है तो there is very little transport of gases. एक जगह से दूसरी जगह जो गैस का ट्रांसपोर्ट है, गैस का ट्रांसपोर्ट जो है वो बहुत कम होगा from one plant part to other. दूसरा रीज़न एनसीईआरटी क्या कह रही है? पहला रीज़न तो ये हो गया कि भैया हर प्ला-, हर पार्ट जो है वो अपना ध्यान खुद रख रहा है, और दूसरी चीज़ क्या कि आप दो पार्ट्स के बीच में बहुत कम जो है गैसियस ट्रांसपोर्ट हो रहा है। दूसरा रीज़न क्या है कि भाई एनसी, जो हमारा प्लांट्स है वो विदाउट रेस्पिरेटरी ऑर्गन्स काम कर सकता है, पहली चीज़। दूसरी चीज़ क्या कि प्लांट्स को कोई प्रेजेंट नहीं है ग्रेट डिमांड्स। भाई प्लांट को कोई ज़्यादा ज़रूरत ही नहीं है गैस एक्सचेंज की, इसलिए भी नहीं चाहिए। रूट हो, स्टेम हो या लीव्स हो, इनका जो रेस्पिरेटरी रेट है वो बहुत कम होता है जब हम लोग इसको एनिमल्स के कंपैरिजन में देख रहे हैं। यानी एनिमल्स का जो रेस्पिरेटरी रेट है वो बहुत हाइयर है एज़ कंपेयर टू हमारे प्लांट्स के कंपैरिजन में। ये चीज़ एनसीईआरटी ने आपको यहाँ पे बताई कि जो रूट्स हैं वो स्ट-, रूट्स हो गई, स्टेम्स हो गए, लीव्स हो गए, इन सब का जो रेस्पिरेटरी रेट है वो बहुत कम है in comparison to the animals. अब बात आती है क्या कि कौन सी ऐसी कंडीशन है जिसके अंदर भाई थोड़ी ज़्यादा बढ़ जाती है हमारी गैसियस एक्सचेंज की वॉल्यूम, कि ओनली सिर्फ और सिर्फ फोटोसिंथेसिस करते हुए are large volumes of gases exchanged and और अगर भाई देखो मज़े की बात क्या कह रही है एनसीईआरटी, सिर्फ और सिर्फ फोटोसिंथेसिस के टाइम पे ज़रूरत है भैया हमें ज़्यादा हवा की, यानी large volume of gaseous exchange जो होगा कब होगा, सिर्फ और सिर्फ फोटोसिंथेसिस के टाइम पे। और हर पत्ता जो है वेल अडेप्टेड है अपना ध्यान रखने का ड्यूरिंग these periods. क्या चीज़ कि भाई सबसे ज़्यादा ज़रूरत है फोटोसिंथेसिस के टाइम पे, सिर्फ और सिर्फ फोटोसिंथेसिस के टाइम पे सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। और ऐसे टाइम पे हर पत्ता खुद के लिए वेल अडेप्टेड है कि वो अपना ध्यान खुद रख सकता है। When cell photosynthesise, जब सेल जो है फोटोसिंथेसिस करेंगे तो ऑक्सीजन की जो अवेलेबिलिटी है ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्यों? क्योंकि इन सेल्स के अंदर ऑक्सीजन जो होती है रिलीज हो जाती है विद इन द सेल. और ये कैसे होता है, ये आप पहले पढ़ के आए हो फोटोसिंथेसिस के अंदर, फोटोलिसिस ऑफ वाटर से ये काम होगा। फोटोलिसिस ऑफ वाटर जो होगा हमारा, इस फोटोलिसिस ऑफ वाटर की वजह से, यानी पानी को ब्रेक डाउन किया जाएगा किसकी प्रेजेंस में, लाइट की प्रेजेंस में। फोटो मतलब लाइट, लाइसिस मतलब तोड़ना। फोटोलिसिस ऑफ वाटर होगा और ऑक्सीजन रिलीज होएगी हमारे सेल के ही अंदर। तो अवेलेबिलिटी ऑफ ऑक्सीजन जो है ये कोई प्रॉब्लम नहीं है। तीसरा रीजन एनसीईआरटी क्या कह रही है, the distance that gases must diffuse, the distance that gases must diffuse even in large plants is not great. कि जो गैस को ट्रांसपोर्ट करने वाला डिस्टेंस अगर आप देखो प्लांट्स के केस में तो वो ज़्यादा नहीं है। हर living cell, each living cell in a plant locate होता है कहाँ पर, quite close to the surface of the plant. देखो गौर करो इस शब्द पे, लिविंग सेल पे। ईच लिविंग सेल जो है प्लांट के अंदर वो कहाँ लोकेटेड है, सरफेस के पास। अब बात करोगे आप कि भाई डीप लेयर्स की क्या बात करें, this is true for leaves you may ask. आप पूछो भाई पत्तों के लिए तो ये समझ में आता है, लेकिन थिक वुडी स्टेम्स के लिए और थिक वुडी रूट्स के लिए क्या बोलोगे आप? तो बात आई क्या कि स्टेम्स के अंदर जो लिविंग, यानी लिविंग देखो डबल इन्वर्टेड कॉमास के अंदर एनसीईआरटी ने बोला द लिविंग सेल्स, जो जिंदा सेल्स हैं वो ऑर्गेनाइज्ड होते हैं थिन लेयर्स में inside and beneath the bark. जो स्टेम के अंदर बार्क हमारी सबसे बाहर प्रेजेंट है उसके अंदर लिविंग सेल्स जो हैं थिन लेयर्स में और बार्क के अंदर या और बार्क के नीचे जो है ऑर्गेनाइज होते हैं। इनके पास ओपनिंग्स होती हैं जिसको आप लेंटिसेल्स बोलते हो। The cells in the interior जो होगा वो डेड होगा। यही चीज़ देखो मैं गौर करवा रहा हूँ कि लिविंग सेल जो है प्लांट के अंदर वो सरफेस के पास होगा और जो डीपली प्रोवाइडेड है इंटीरियर में है वो डेड है और सिर्फ और सिर्फ मैकेनिकल स्ट्रेंथ प्रोवाइड कर रहा है, प्रोवाइड ओनली मैकेनिकल सपोर्ट, और ये इंटीरियर में डेड रहेगा। Thus most cells of a plant have at least a part of their surface in contact with air. कि जितने भी हमारे मोस्ट ऑफ द सेल्स हैं प्लांट के, ज़्यादातर सेल्स जो हैं हमारे प्लांट के, उनका एक पार्ट, मतलब पूरा का पूरा सेल तो भैया स्फेरिकल होगा, इसका कुछ हिस्सा जो है एक्सपोज्ड होगा सरफेस से और ये कांटेक्ट में होगा हवा के, ताकि इसको किसी दूसरे से हवा लेने की ज़रूरत ना पड़े, एयर इसके पास डायरेक्टली आ जाएगी।
This is also facilitated by loose packing of parenchyma cells in leaves. जब हमने anatomy of the flowering plants के बारे में डिस्कशन किया था तो आप याद करो हमने इस चीज़ को पढ़ा था कि जो पैरेन्काइमा है उसके अंदर जो है इंटरसेलुलर स्पेस हमें देखने को मिलता है, यानी लूज पैकिंग देखने को हमें मिलती है। और लूज पैकिंग है बीच में, अब भाई बीच में खाली जगह है तो वहाँ क्या होगी, हवा ही तो भरी होगी। यही चीज़ एनसीईआरटी कह रही है। This is also facilitated by loose packing of parenchyma cells in leaves, stems and roots, जो कि प्रोवाइड करता है interconnected network of air spaces. Interconnected network of air spaces हमारा ये पैरेन्काइमा के इंटरसेलुलर स्पेसेस प्रोवाइड कर देते हैं। फिर आगे बात आई क्या कि जो कंबस्चन है हमारे ग्लूकोज का वो प्रोड्यूस करता है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर एज एंड प्रोडक्ट्स, और एनर्जी मिलती है हमें जो कि मोस्टली हीट की फॉर्म में गिवन आउट हो जाती है। कि हमारा ये ग्लूकोज है, इसको ऑक्सीडाइज किया हमने, ऑक्सीडाइज किया तो ऑब्वियसली ऑक्सीजन की प्रेजेंस में करेंगे, इससे कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर रिलीज होगा और एनर्जी लिबरेट हो जाएगी। अब ये एनर्जी जो लिबरेट हुई है हीट एनर्जी, अगर तो इसको हमें यूज यूजफुल बनाना है, if this energy is to be useful, अगर तो हमें इस एनर्जी को यूजफुल बनाना है सेल के लिए, it should be able to utilize it. भाई इसके लिए यूजफुल कब होगी ये रिलीज एनर्जी, जब इस रिलीज्ड एनर्जी को हमारा सेल यूटिलाइज कर पाए। किस चीज़ के लिए यूटिलाइज कर पाए? हमारे सिंथेसिस के लिए, अदर मॉलिक्यूल्स की, मॉलिक्यूल्स की सिंथेसिस के लिए, यानी एनाबॉलिज्म के अंदर इसको इस्तेमाल कर पाए, जो कि सेल की रिक्वायरमेंट है। अगर एनाबॉलिज्म में नहीं चाहिए तो भाई जहाँ जहाँ पे इसको एनर्जी के लिए खर्च करना है वहाँ पे कर ले। तो इस एनर्जी को यूज़ करके पहले ही एटीपी बना पाए, ये भी हमारी रिक्वायरमेंट हो गई। अब एनसीईआरटी आगे क्या कह रही है, the strategy that the plant cell uses is to catabolize the glucose molecule in such a way that not all the energy liberated goes out as heat. कि भैया अब हमारी स्ट्रैटेजी हम लोग क्या अपनाएंगे कि ये जो एनर्जी लिबरेट हो रही है इसको इस तरीके से तोड़ो कि ये हीट की फॉर्म में ना निकले। अब हीट की फॉर्म में ना निकले इसके लिए क्या करना पड़ेगा, अब इसके लिए हम लोग ये करेंगे कि भाई इसको एक स्टेप में करेंगे तो, तो ये हीट में चला जाएगा। इसलिए हमारे पास समाधान इस समस्या का ये है कि the key is to oxidize the glucose not in one step. एक स्टेप में करो ही मत इस काम को, लेकिन सेवरल स्मॉल स्टेप्स के अंदर करो ताकि क्या पॉसिबल हो पाए, एनेबल हो पाए कुछ स्टेप्स ऐसे ताकि इतनी लार्ज एनफ एनर्जी रिलीज हो इसमें जिसको हम लोग कपल कर दें एटीपी सिंथेसिस से। ये चीज़ हमारी स्ट्रैटेजी है कि हम लोग क्या करेंगे, छोटे-छोटे स्टेप्स के अंदर हमारी, अ, ग्लूको, हमारे ग्लूकोज की ऑक्सीडेशन करेंगे और ये जो एनर्जी रिलीज होगी ऑक्सीडेशन ऑफ ग्लूकोज से, इसको कपल कर देंगे एटीपी के सिंथेसिस से और हमारा एटीपी का सिंथेसिस हो जाएगा जो कि हमारी energy currency of the cell है। अब इस करेंसी को जहाँ मर्जी खर्च करें हम लोग। How this is done essentially is the story of respiration. अब ये सारी चीज़ होती कैसे है, यही सारी कहानी है हमारे respiration की।
फिर बात आती है क्या कि during the process of respiration oxygen को यूटिलाइज किया जा रहा है, कार्बन डाइऑक्साइड हो गया, वाटर हो गया और एनर्जी को रिलीज़ कर रहे हैं हम लोग प्रोडक्ट्स की फॉर्म में। जो कंबस्चन है उस रिएक्शन के अंदर हमें ऑक्सीजन की ज़रूरत है, लेकिन but some cells live where oxygen may or may not be available. लेकिन कुछ सेल्स ऐसे हैं जहां ऑक्सीजन भाई हो सकता है प्रेजेंट हो और ये भी पॉसिबल है कि ऑक्सीजन वहाँ ना मिले। Can you think of such situations and organism जहाँ ऑक्सीजन नहीं होती? बिल्कुल एनारोबिक ऑर्गेनिजम्स के अंदर वो एब्सेंट है, जैसे हमारा आरबीसी हो गया और हमारे कुछ कुछ माइक्रोब्स भी हो गए, ये एनारोबिक माइक्रोब्स हैं तो इनके अंदर क्या है, हमें विदाउट दी ऑक्सीजन वाली कंडीशन देखने को मिल रही है। या अगर कोई हमारा फैकल्टेटिव ऑर्गेनिज्म है जो वो जो है तो हमारा एरोब लेकिन फैकल्टेट कर सकता है, स्विच कर सकता है एनारोबिक कंडीशन में, वहाँ भी हमें ये देखने को मिलता है। There are sufficient reasons to believe that the first cells on this planet, अब एनसीईआरटी आपसे कह रही है कि जो पहले सेल्स आए थे इस प्लैनेट के अंदर, ये एवोल्यूशन की तरफ इशारा कर रहा है कि पहले सेल्स जो इस प्लैनेट को इनहेबिट करे थे, लिव्ड इन एन एटमॉस्फेयर, वो उस एटमॉस्फेयर में रहे जिसके अंदर ऑक्सीजन की कमी थी या ऑक्सीजन थी ही नहीं। Even amongst present day living organism, आज के ज़िंदा ऑर्गेनिजम्स के भी अंदर हम ऐसे सेवरल ऑर्गेनिजम्स को जानते हैं जो कि अडेप्ट हो गए हैं एनारोबिक कंडीशंस को लेकर, और कुछ जो हैं इन ऑर्गेनिजम्स में से ये फैकल्टेटिव एनारोब हैं। फैकल्टेटिव एनारोब का मतलब क्या है, ये स्विच कर सकता है एरोबिक और एनारोबिक के बीच में, लेकिन while in others the requirement for anaerobic condition is obligate, लेकिन कुछ ऐसे भी हैं जिनके अंदर एनारोबिक कंडीशन की मौजूदगी ऑब्लिगेटरी है, यानी एनारोबिक कंडीशन होगी तो ये सर्वाइव कर पाएगा, वरना ये सर्वाइव नहीं करेगा। On the other hand facultative anaerobe का क्या मतलब है कि एनारोबिक कंडीशन है तो बहुत बढ़िया, वरना एरोबिक के अंदर ये स्विच कर सकता है। लेकिन ऑब्लिगेटरी एनारोब का क्या मतलब होता है कि ऑब्लिगेटरी यानी इसके लिए ज़रूरी है ही है, एनारोबिक कंडीशन के बगैर ये सर्वाइव नहीं कर सकता। In any case all living organism, चाहे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हो, इसके अंदर रिटेन है हमारी, प्रेजेंट है हमारी एंजाइमेटिक मशीनरी, ताकि पार्शियली ऑक्सीडाइज कर पाएँ हम लोग ग्लूकोज को without the help of oxygen. This breakdown of glucose convert हो जाता है पायरुविक एसिड में, इसमें हमारा ग्लूकोज, इस प्रोसेस को हम लोग ग्लाइकोलिसिस कहते हैं। और ये होता कहाँ है हमारा साइटोप्लाज्म में। अब क्योंकि साइटोप्लाज्म हमारा हर सेल के अंदर प्रेजेंट है, चाहे वो एरोबिक हो चाहे वो हमारा एनएरोबिक हो, तो साइटोप्लाज्म में होने वाला हमारा प्रोसेस ग्लाइकोलिसिस यूनिवर्सल है, हर ऑर्गेनिज्म में देखने को मिलेगा। और इसका नेट प्रोडक्ट होता है हमारा टू एटीपी, नेट प्रोडक्ट है हमारा टू एटीपी और एन ए डी एच भी हमें देखने को मिलता है इसमें। बहरहाल नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग ग्लाइकोलिसिस को इन डिटेल पढ़ने वाले हैं। This was all about the introductory paragraphs of respiration in plants.